इस वीक हमारे सामने कुछ आईपीओ तो आए थे पर उनमें मेरा एक्साइटमेंट लेवल काफी लो था, पर फाइनली नेक्स्ट वीक एक ऐसा आईपीओ आने वाला है जिसको स्टडी करने के लिए मैं पर्सनली काफी एक्साइटेड हूं। कंपनी का नाम है exicom tele systems limited. Detail में डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। प्लस काफी सारे आईपीओ इन्वेस्टर्स का सबसे बड़ा सरदर्द ये होता है कि उनके पास फंड्स की कमी है। किस तरीके से आप प्रॉपर्ली फंड्स का मैनेजमेंट कर सकते हो और एक स्पेशल ट्रिक आपके लिए होगी आज के इस कंप्लीट वीडियो में, तो एंड तक इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। सबसे पहले कंपनी के एकदम बेसिक्स में बात करते हैं। 1994 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी। मेनली कंपनी के दो बिजनेस वर्टिकल है, पहला है पावर सिस्टम्स एंड सेकंड है EV charging solutions. IPO open होने वाला है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फेब को और क्लोज होगा ट्वेंटी नाइन्थ को। फर्स्ट ऑफ मार्च को आपका अलॉटमेंट डिसाइड हो जाएगा। फोर्थ ऑफ मार्च को या तो आपको रिफंड मिल जाएगा या फिर अपने शेयर्स मिल जाएंगे। एंड फिफ्थ ऑफ मार्च है टेंटेटिव लिस्टिंग की डेट। रिटेल कैटेगरी में एक लॉट होने वाला है हंड्रेड शेयर्स का, फोर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज का एक लॉट होगा। H N I small category में आपको 15 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, तो 15 लॉट्स का एक बास्केट बन जाएगा H N I small category के लिए। And H N I big category के आपको अप्लाई करना पड़ेगा 71 लॉट्स के लिए। किसी भी कैटेगरी, चाहे वो रिटेल हो, चाहे एच एन आई बिग हो, चाहे एच एन आई स्मॉल हो, इस आईपीओ में I feel एक बास्केट या फिर एक लॉट से ज्यादा अप्लाई करने का यूज नहीं है, क्योंकि ये आईपीओ काफी ज्यादा ओवर सब्सक्राइब होने वाला है। तो अगर आप एच एन आई बिग में अप्लाई करना चाहते हैं तो 71 लॉट से ज्यादा अप्लाई करने का कोई यूज नहीं होता, क्योंकि उसके ऊपर आप जितना भी अप्लाई करोगे, बिकॉज ये आईपीओ बहुत ज्यादा ओवर सब्सक्राइब होगा, आपका कंसिडर करा जाएगा सिर्फ और सिर्फ 71 लॉट्स। ये एच एन आई बिग का सिर्फ एग्जाम्पल था, सेम अप्लाई होगा एच एन आई स्मॉल और रिटेल कैटेगरी के लिए भी। क्यूआईबी के लिए 75%, रिटेल के लिए 10% एंड एचएनआई के लिए 15% का कोटा होने वाला है। 135 से लेके 142 का है प्राइस बैंड। रिटेल में कट ऑफ प्राइस और एचएनआई कैटेगरी में 142 के प्राइस को लिखना पड़ेगा। 429 करोड़ का टोटल इशू है, जिसमें से 329 करोड़ है फ्रेश इशू एंड बैलेंस होने वाला है ऑफर फॉर सेल। अगर हम बात करें ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की, सबसे पहले बोरोइंग कॉस्ट को ये कम करने के लिए वहां पे प्रीपेमेंट करना चाहते हैं, रीपेमेंट करना चाहते हैं, फंडिंग करना चाहते हैं अपनी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं research and development and product development के ऊपर, and finally general corporate purpose. अब इससे पहले कि हम कंपनी के वैल्यूएशंस और फाइनेंशियल्स के ऊपर डिटेल में डिस्कशन करें, आईपीओ इन्वेस्टर्स का सबसे बड़ा इशू होता है फंड्स की कमी होना, उसे को सॉल्व करते हैं और उसका सॉल्यूशन आपके लिए आता है वॉल्ट मनी का लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड। यहां पे आपको म्यूचुअल फंड को लीन रख के उसके अगेंस्ट लोन की फैसिलिटी मिलती है। सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि यहां पे आपकी इंटरेस्ट रेट काफी कम होती है, 10.49% के रिड्यूसिंग बैलेंस पे आपको इंटरेस्ट रेट लगता है। ये एक ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी है। एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज करते हैं आप 1 लाख के लोन को यूज करते हैं 10.49% के इंटरेस्ट रेट पे और 4 दिन का आपको इंटरेस्ट लगता है, क्योंकि आजकल यूजुअली 4 दिन के अंदर अंदर आपका पैसा रिलीज हो जाता है। तो आपकी टोटल बोरोइंग की कॉस्ट आती है 115 रुपीज। प्रोसेसिंग फीस सिर्फ फर्स्ट टाइम, देखिए जो प्रोसेसिंग फीस के चार्जेस है सिर्फ फर्स्ट टाइम लगते हैं जिस समय आप लोन लेते हैं, इसके बाद में कभी भी आपको प्रोसेसिंग फीस नहीं लगी, पर फर्स्ट टाइम आपको nine ninety nine rupees plus GST लगता है, जो निकल के आता है one one seven eight rupees और आपकी टोटल कॉस्ट हो जाती है one two nine three rupees एक बार लोन लेने की। पर सेकेंड टाइम से आप जब भी लोन लेंगे, 1 लाख के लोन पे 10.49% के इंटरेस्ट रेट पे आपकी कॉस्टिंग आने वाली है सिर्फ एक सौ 15 रुपए की। तो आप समझ सकते हो यहां पे आपको डेली इंटरेस्ट रेट लग रहा है, प्लस आप जब चाहो उस समय अपने लोन को वापस पे कर सकते हो। यहां पे आपको जीरो लगते हैं फोरक्लोजर चार्जेस। दो बेनिफिट हो जाते हैं जैसे आप वोल्ट मनी को यूज करते हो। सबसे पहले आपका म्यूचुअल फंड का इन्वेस्टमेंट अभी भी इन्वेस्टेड रहता है, वो properly investment long term goal से मैप रहता है। Second, at the same time उसी mutual funds को यूज करते हुए आप एक लोन ले लेते हो और एक आईपीओ इन्वेस्टर बन के भी इसका फायदा उठा पाते हो। आप अपनी एलिजिबिलिटी कि आपको कितना लोन मिलेगा अपने म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट में चेकआउट कर सकते हो। लिंक आपको वोल्ट मनी का डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। साथ ही साथ आपके लिए एक स्पेशल ऑफर है, मैंने लास्ट टाइम भी ये आपके लिए स्पेशल ऑफर लाया था, काफी ज्यादा मुझे मैनेजमेंट से डिस्कशन और लड़ना पड़ा था। इन द सेम वे इस बार अगर आप अपनी क्रेडिट लाइन ओपन करते हो, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आपको टू फिफ्टी रुपीस का कैशबैक मिल जाएगा वोल्ट मनी की तरफ से। इसके लिए आपकी क्रेडिट लाइन ओपन होना इंपॉर्टेंट है और क्योंकि लास्ट टाइम में मैं ये ऑफर दे चुका हूं, इस बार मैं ये ऑफर दे पाऊंगा सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट 150 लोगों को। तो जल्दी से जाके अपनी क्रेडिट लाइन को ओपन कर लीजिए, एक बार डिस्कस कर लीजिए, एटलीस्ट आपकी क्रेडिट लाइन ओपन रहेगी। लोन लेना कंपलसरी नहीं है, जैसे ही क्रेडिट लाइन ओपन हो जाती है आपको टू फिफ्टी रुपीज का कैशबैक कंपनी की तरफ से मिल जाएगा। चलिए अब चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स को डिस्कस कर लेते हैं। टोटल एसेट्स 678 करोड़ थे 2021 में, आज के दिन है 629 करोड़, स्टेबल है, हल्की फुल्की वॉलेटिलिटी है but it's absolutely okay. Revenue की बात करें तो 2022 वर्सेस 2023 में 14.79% का डिप था, पर at the same time profit after tax 24.07% बढ़ा था, जो पॉजिटिव हो जाता है। अगर हम बात करें सितंबर 2023, सिर्फ पहले 6 महीने में कंपनी का प्रॉफिट हो चुका है 27 करोड़ के ऊपर का, जो पिछले काफी सालों के आप कंप्लीटली कंपेयर कर सकते हो, काफी इंप्रूव हो गया है। आज के दिन कंपनी की टोटल बोरिंग है 72 करोड़ के आसपास की, विच इज ओके. आज के दिन आपको लग सकता है कि थोड़ी सी बोरिंग ज्यादा है, पर कंपनी इस बार जो फंड्स रेज कर रही है उसे भी बोरिंग्स के रिपेमेंट के लिए यूज करेगी, तो ये एक थम्स अप हो जाता है। इंपॉर्टेंट रेशियोज की बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी है 13.38% का, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 10.92% का, प्राइस टू बुक वैल्यू 5.63 की है और पी रेशियो निकल के आ रहा है 31 के आसपास का। अगर हम इसे पीयर कंपैरिजन करने की कोशिश करें तो सबसे पहला पीयर कंपैरिजन आता है सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड, जिसका पी रेशियो चल रहा है 155 का, एचबीएल पावर सिस्टम्स लिमिटेड जिसका पी रेशियो चल रहा है 139 का। तो ये एक ऐसा सेगमेंट है ईवी का जो काफी लाइमलाइट में आ रखा है और यहाँ पे काफी कंपनीज ऑलरेडी हाई वैल्यूएशन पे चल रही है। तो जिस वैल्यूएशन पे कंपनी आईपीओ लाने की कोशिश कर रही है, ओके ओके और इंटरेस्टिंग वैल्यूएशन है जो मेरा पर्सनल इंटरेस्ट इस आईपीओ में काफी ज्यादा बढ़ा चुका है। आज के दिन एज पर सोर्सेज अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो यहां पे ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है रफली 60% के आसपास का, मतलब कि एज पर ग्रे मार्केट के सौदे जो आज के दिन चल रहे हैं एज पर सोर्सेज रिटेल में अगर आपको एक अलॉटमेंट मिल जाता है तो 6500 रुपीस के प्रॉफिट के चांसेस बन रहे हैं और एचएनआई कैटेगरी में 1 लाख रुपीस के प्रॉफिट के चांसेस बन रहे हैं as per grey market premium के सोर्सेस। तो काफी इंटरेस्टिंग आईपीओ है, डिटेल में स्टडी कर लीजिएगा। और अगर अभी तक आपने अपनी फ्री एलिजिबिलिटी चेक नहीं करी है तो एक बार इस वीडियो को पॉज कीजिए, डिस्क्रिप्शन में जाके और पिन कमेंट पे जाके जहां पे भी आप कंफर्टेबल हो वॉल्ट मनी पे क्लिक करके अपनी एलिजिबिलिटी को चेकआउट कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट।
जनरल मार्केट ट्रेंड अभी भी अप ट्रेंड में है और अप ट्रेंड मार्केट में आप समझ रहे हो किस तरीके से काम होता है। एफआईज और डीआईएस के एक्शन चेकआउट करोगे तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेब को इतने बड़े वॉल्यूम्स नहीं थे जो हमें ज्यादा अट्रैक्ट करे। 200 करोड़ के आसपास की परचेज करी थी एफआईज ने और 400 करोड़ की सेल करी थी डीआईएस ने। अब ना कल के दिन की मेरी मार्केट एक्सपेक्टेशंस काफी अलग है। आप में से कुछ लोग शॉक हो जाओगे कि अनंत अचानक से आपने क्या एक्सपेक्टेशंस की बात करी है। By the way put call ratio 1 के आसपास चल रहा है, वो कंफर्टेबल है। आज के दिन वापस से हमने एक्सपेक्ट किया था, देखिए आप में से कुछ लोग बोल सकते हो अनंत अब बात करने से क्या, अब नहीं बात कर रहा, कल का अनंत का फंडा देख लिया करो, वहां पे कंप्लीट डिस्कशन हो रखा है। आप में से काफी लोगों के कमेंट भी मिले कि हमने परफेक्टली एक्सपेक्ट किया था कि मार्केट सपोर्ट लेगा 21,900 के आसपास और यहां पे 1 बजे के बाद पॉजिटिव मूव आने के चांसेस होते हैं, जो आपको यहां पे दिख गया है और एक बड़ा मूव भी मिल चुका है। कल की एक्सपेक्टेशंस मेरी थोड़ी डिफरेंट है। इस वीक में हुआ क्या है, बार बार हमें बड़े मूव्स मिले और बड़े मूव्स कैप्चर करने को मिले, चाहे वो निफ्टी में मिले हो चाहे बैंक निफ्टी में मिले हो। तो हमें अब आदत हो चुकी है बड़े मूव को कैप्चर करने के लिए और हमारी इच्छा क्या करती है, वीकेंड सामने है, बड़े मूव में बैक टू बैक कैप्चर करे जा रहा हूं, तो क्यों ना फ्राइडे को भी एक बड़ा मूव कैप्चर करा जाए और काफी अच्छा पैसा कमा के अपने वीकेंड को एंजॉय किया जाए। और वैसे भी ये वाले वीकेंड पे बहुत सारी शादियां हैं, मेरे पास खुद के पास आज के दिन 8 के ऊपर इन्विटेशन आ चुके हैं, तो मुझे पता है कि इस वीकेंड के लिए हर कोई एक्साइटेड है। तो इस समय पे होता क्या है, हम फ्राइडे को भी बड़ा मूव कैप्चर करने के लिए अंधाधुंध काम करने की कोशिश करते हैं। मैं वो नहीं करूंगा। मतलब ये कि ऑल्दो मार्केट ने एक बहुत अच्छे लेवल पे क्लोजिंग दी है, जहां पे अगर आप चेकआउट करोगे जैसे ही मार्केट 22,250 के लेवल को क्रॉस करता है एक अच्छा लेवल बनता है जिसके ऊपर मार्केट में बड़ा मूव आने के चांसेस बनते हैं। पर मैं अननेसेसरी बड़ी क्वांटिटी के साथ कल के दिन काम नहीं करूंगा, क्योंकि मेरी आदत बन चुकी है बड़े मूव को कैप्चर करने के लिए और मार्केट को भी पता है कि मेरी आदत बनी है तो सबकी आदत बनी है, तो मार्केट कई बार उसके अगेंस्ट काम करने की कोशिश कर सकता है। इसको मैं बैक ऑफ द माइंड रख लूंगा। नॉर्मल स्टेंस में आज के दिन हमने एक्सपेक्ट किया था कि मार्केट में मूव आएगा और कल के दिन अगर आप सिर्फ चार्ट्स को देखोगे तो पॉजिटिव आपको स्टैंड दिख रहा है, पर ध्यान रखिएगा 22,350 से 400 की रेंज में वापस से मार्केट यहां पे पलटी खा सकता है, जिगजैग होने के चांसेस होते हैं। कल के दिन का सबसे बेस्ट सिनेरियो ये होता है कि मार्केट अपने ये वाले लो 21,950 के ऊपर ऊपर सस्टेन रहे और कल के दिन बड़ा मूव भी ना दे। अगर ऐसा हो जाता है तो नेक्स्ट वीक वापस से आपको बड़े मूव्स मिलने के चांसेस होंगे, स्पेशली वेडनेसडे के बाद। तो ये हमारे लिए बेस्ट के सिनेरियो होता है जो नोट करना होता है कि क्या मार्केट एक छोटी सी रेंज में कल का दिन व्यतीत कर देता है। अगर करता है तो वो आपके लिए काफी इंटरेस्टिंग होगा। अगर मुझे इंट्राडे में काम करना ही हुआ तो जैसे ही आज के दिन के हाई करते छोटे से स्टॉप लॉस के साथ हमारे लिए यहां पे एक पॉजिटिव साइड की स्टडी बन जाती है। नेगेटिव साइड की स्टडी जब तक मार्केट 21,950 के नीचे नहीं जाएगा मैं अब यहां पे नहीं कर सकता। ये स्पेस आपको मार्केट को देना पड़ेगा क्योंकि ये वॉलेटाइल स्पेस मार्केट के लिए हो सकता है। Bank Nifty in the same way, जैसे ही मार्केट में 47,200 ऊपर की साइड कटेगा तभी हमारे लिए एक नई रैली की स्टार्टिंग होती है बैंक निफ्टी में। जब तक हमें यहां पे थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना चाहिए। अब मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है 46,500 के लेवल को सस्टेन करना कल के दिन और उसके ऊपर बने हुए क्लोजिंग दे जाए तो नेक्स्ट वीक इंपॉर्टेंट होगा। अगर ये लेवल कट जाते हैं तो फिर क्या, तो वो हम डिस्कस करेंगे मंडे को। मंडे का वीडियो देख लीजिएगा जहां पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि बाय चांस अगर ये लेवल कटता है तो मार्केट किस तरीके से परफॉर्म करेगा, तो वो एक डिफरेंट सिनेरियो होगा जहां पे हमें डिफरेंट तरीके से मार्केट को नेक्स्ट वीक के लिए अप्रोच करना पड़ेगा। नेक्स्ट वीक की बात करेंगे, अभी तो हम बेस्ट के सिनेरियो की बात करते हैं कि अगर मार्केट इस लेवल को कल के दिन सस्टेन कर जाए, ऊपर चाहे बड़ा ब्रेकआउट नहीं दे पर फिर भी थोड़ा बहुत जिगजैग करते हुए क्लोजिंग कर जाए, बेस्ट के सिनेरियो होता है। ज्यादा हैवी क्वांटिटी के साथ मैं कल के दिन ट्रेडिंग करने में इंटरेस्टेड नहीं हूं। अगर पॉजिटिव साइड की ट्रेड लेनी हुई तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों मेरे लिए कल के दिन बराबर है। किसी में भी ऐसा नहीं है कि यार ये बेटर है ये बेटर है, क्योंकि अभी हम बैक टू बैक डिस्कस कर रहे थे। जैसे आज के दिन हमने डिस्कस किया था कि बैंक निफ्टी क्रैक करेगा और आप देख सकते हो बैंक निफ्टी नेगेटिव है और निफ्टी पॉजिटिव है। कल के दिन डिस्कस किया था कि बैंक निफ्टी लीड करेगा, तो वो हम बार बार कॉल लेने की कोशिश कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं किस तरीके से प्राइस एक्शन बन रहा है। पर कल के लिए दोनों मेरे लिए न्यूट्रल है, दोनों में मैं जिस तरीके की सिनेरियो होते बनेगा शॉर्ट नहीं करूंगा, पर पॉजिटिव होने के लिए या पॉजिटिव ट्रेड लेने के लिए क्वांटिटीज कंट्रोल रख के लेवल्स कटेंगे तभी काम करने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। अभी आपकी स्क्रीन पे एक इंपॉर्टेंट वीडियो आ जाएगा फाइनेंशियल प्लानिंग का, हमारा जो फ्री कोर्स था उसके रिलेटेड पहला वीडियो, तो उसे चेकआउट कर लीजिएगा। और वर्ल्ड मनी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिलेगा, चेकआउट करे बिना मत जाइएगा। See you very soon.